हेलो फ्रेंजड्स कैसे हैं आप सभ लोग वीकेंड़ पर हम लोगा का प्लान होता है कि जितना भी ग्लासुरी शॉपिंग है घर का जितना भी शॉपिंग हम लोग्र के हम लोग ही रखते हैं तो इस वी केंद़ पर हम लोग आए हैं कॉस्ट को होल सेल मार्केट यह दिखिए हैं यहां पर जितने भी ग्रॉश आझे हम हम लोग पहुंच गए to कोश्को और वंधी जा रहे है अंदर जोन्शनाक यार पांचने के बाद अंदर को डिखा ही आप्र कैसे है क्या है क्या है का मेलता है तो अब चले आफको बाँर से धिखाते हैं कि कैसा है यह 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 पार्किंग देखिए पार्किंग जो कितना बड़ा पार्किंग एरिया है उधर और भी बहुत सारे पार्किंग है उधर और एक चीज है कोस्टको में आपको कोस्टको का मेंबर्शिप कार्ड होना चाहिए यहाँ पर शॉपिंग दनें के लिए ऐसे ही आप नहीं जा सकते पहले आपको इसके लिए मेंबर्शिप कार्ड बनाना पड़ेगा और मेंबर्शिप कार्ड जो है 60 डॉलर से स्टार्ट होते हैं और तीन तरह के कार्ड है तो इसमें से कोई भी कारड आप बना सकते हैं और इसके अंदर जाके आप शॉपिंग कर सकते हैं और जैसे ही एंटर करेंगे एंटर करते ही सबसे पहले आपको इलेक्ट्रोनिक सामाने दिखेंगे और यह देखें यह सारे टेलिवीजन सें और यहां पर आपको हर कंपनी के टीवी मिल जाएगे और बहुत ही अच्छे प्राइस में मिलता हैं यहां पर और यह फोटो सेंटर है यहां पर पासपूर साइज से लेकर कोई भी बड़े बैनर साइज का फोटो प्रेंट आप निकाल सकते हैं और यह मोबाइल सक्षन है यहां पर हर ब्राइंड का मोबाइल फोन मिल जाता है यह होम अप्लैंस से सेट अपको पूरा रूम का सेटप करना हो जैसे आपको लॉंडरी रूम सेटप करना हो या किच्els सेट अप såट आपको यह सब आप यहां से ले सकते हैं यह computer and laptop section है, यहाँ पे हर brand का laptop and accessories आपको मिल जाएगा यह पूरा section kitchen tools and crockeries का है, यहाँ पे आपको अच्छे-च्छे crockeries मिल जाएगे और इस section में आपको हर तरह का kitchen appliances मिल जाएगे और इस section में आपको सारे school supplies के सामाने मिल जाएगे और यहाँ पे हर तरह के बहुत अच्छे-च्छे furniture आपको अपने घर के लिए मिल जाएगे और यहाँ से liquor का section स्टार्ट होता है और यहाँ पे आपको हर तरह कबोटका, wine, champagne, rum, हर brand का drink यहाँ पे आपको मिल जाएगा यहाँ से fruit and vegetable का section स्टार्ट होता है यह red onion जो है 8LB का एक packet है जिसका price $5.49 है यह बैकरी section है यहाँ पे आपको bread, muffin यह सब मिल जाएगा और आप यहाँ पे cake order करके भी बनवा सकते हैं और यह non vegetarian section है यहाँ पे आपको हर तरह का meat and seafood मिल जाएगे और इस section में आपको सारे dairy products मिलेंगे जैसे कि milk और एग यह सब आपको इस section में मिल जाएगे और जैसे कि आप देख सकते हैं यह पूरा section जो है से बच्चों का diaper और wipes का section है चलिए अभी आपको ले चलती हूं मेरा फेवर सेक्षन यह है ready to eat food section यहाँ पे आपको इंडियन फ्रोजन फूर्स मिल जाएगे यह देखिए यह नान यह चिकन टिक का मसाला और यह चिकन कोकनट करी और यह देखिए यहाँ पे पनीर भी मिल जाता है बहुत ही आसानी से अ हुआ हुआ है और जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको हर तरह का कुकिंग ओयल मिल जाएगा जैसे कि वेजिटेबल ओयल ओलीब ओयल कैनला ओयल यह सब यहाँ पे मिलते हैं और इस सेक्षन में आपको हर तरह का राइस मिल जाता है देखिए मसूरी राइस है बास्मती राइस है और यहां से कपड़ों का सेक्षन स्टार्ट होता है जैसा कि आप देख रहें कितना बड़ा एरिया है कपड़ों के लिए और यहां पर अच्छे अच्छे ब्रैंड वाले कपड़े बहुत ही अच्छे प्राइस में मिल जाते हैं और अभी चलिए आपको एक बहुत अच्छी चीज दिखाती हूं यह और गनिक ड्राइ मैंगोज है यह एक पैकर जो है 16 डॉलर कहता है यह फार्मासी सिक्षन है यहां पर आप मेडिसंस भी ले सकते हैं और जैसा कि आप देख रहे हैं यहां से ड्राइफ रूट एंड चॉकलेट सेक्षन स्टार्ट होता है जब भी हम इंडिया ट्राइवल करते हैं यही से चॉकलेट लेकर जाते हैं अपने फ्रेंड और फैमिलीज के लिए और यह देख रहे हैं आप बिलिंग सेक्षन यहां पर कितनी लंबी लाइन लगी हुई है तो चलिए अभी आपको में लेकर चलती हूँ कॉस्टको के फूट कोट एरिया में सॉपिंग करने के बाद जब भी आपको भूक लगे यहां पर आकर आप खा सकते हैं तो चलिए दिखाती हूँ किसका क्या प्राइस है तो सबसे पहले यह एक इसमें 24 पीस एग हैं और इसका प्राइस था 3.99 डॉलर्स और यह मिल्क एक डबा एक गालन का आता है तो दो डब याटी है एक साथ इसमें और इसका बर्अज था 5.99 अर उसके बाद यह टोमेटु लिया आमने ये टोमेटो का प्राइस है इस एफोर य बीक आता है यह टोटल और इसका प्राइस था 6.99 और यह बेल पकर इसमें टोटल छे पीजस बिल पेपर्स हैं और इसका प्राइस था 7.99 डॉलर्स यह था मेरा आज का छोटा सा को सॉपिंग वीडियो और कोस्ट को के बारे मुझे एक चीज यह अच्छा लगता है कि वहां पर उनका खुट का फुट कोट एरिया है जहां पर कुछ अच्छे खाने स् पीजा, होट डॉग, होट डॉग तो बस्याम लोह नहीं खाते हैं बर्गर्स, और फ्रोजन योगर्ट, आइस्क्रीम, सोडा यह सब जो मिलता है वह उस खाने में बहुत अच्छा लगता है और वहां पर सबसे कम प्राइस में मिलता है यह सब सब से बेस्ट होता है उसका जाने के लिए आपको उसका मेंबर्सिप कार जरू लेना पड़ेगा और मेंबर्सिप जो है 60 डॉलर से स्टार्ट होता है और तभी जाकर आप जा सकते हैं उसके अंदर शॉपिंग कर सकते हैं तो आज का वीडियो में यहीं एंड करते हूं तो मेरा आज का वीडियो आप क्यासा लगा कमन करके जरू बताईएंगा और मेरे वीडियो को लाइक कर दीजे शेयर कर दीजे और चैनल को सब्स्क्राइब कर दीजे तो मिलते मेरे अगले वीडियो में थैंक यू बाई